देखिए गाइस, आज हम बताएँगे, आज हम बताएँगे कि हम हम दो प्रकार के नेक को बताएँगे आपको कॉलर के दो प्रकार के कॉलर हम किस तरीके से काटें। सबसे पहले हम बनाएँगे जिसमें हम स्टैंड कॉलर लगाते हैं, उसको का, उसको लगाने के लिए देखिए हमने क्या करना है। जैसे ये हमारा बुकरम है और बुकरम को हमने इस तरीके से करना है फोल्ड, और फोल्ड करने के बाद देखिए कुछ इस तरीके से हम इसे नाप लेंगे और उसके बाद हम क्या करेंगे, उसके बाद हमने अपने कॉलर की लंबाई लगभग अमूमन हम बारह रखते हैं तो ये हमारी बारह है और हमने बारह में ही मैंने ये काटा हुआ है अपना बुकरम। और उसके बाद हम इसे स्टैंड कॉलर हम थोड़ा बड़ा लगाते हैं तो हम यहाँ पर डेढ़ इंच पे निशान लगाएँगे। डेढ़ इंच के अकॉर्डिंग हम इसमें पूरे में निशान लगा देंगे अपना। इस तरीके से, इस तरीके से निशान लगा करके हम ये देखिए इस तरीके से करेंगे। और उसके बाद हमने देखिए क्या करना है, हम यहाँ, हम जब इसको इतने को हम पहले कटिंग कर लेंगे, इसे हम अलग कर लेंगे। क्या कर रहा है बेटा? इसे काटने के बाद हम इसे सीधे इस तरीके से ले जाते हुए इस जगह से हमने थोड़ी सी गोलाई निकालनी है। और गोलाई निकालने के लिए देखिए हम क्या करेंगे, यहाँ से हमने इतना सा इसे इस तरीके से हमने चौक कर देना है और यहाँ से हम इसे इस तरीके से घुमा देंगे तो हमारे कॉलर में देखिए गोलाई आ जाएगी और हम इसको इस तरीके से हम इसे कटिंग कर देंगे। ये देखिए ये हमारा स्टैंड वाला कॉलर बन करके कट करके तैयार हो चुका है, आप देख सकते हैं। ये देखिए इस तरीके से हम अपना स्टैंड कॉलर बना लेंगे। इसमें हम इस तरीके से गोलाई भी निकालेंगे और डबल में ही हमने गोलाई निकाल करके ये तैयार कर लिया है। अब देख सकते हैं आप ये किस तरीके का कॉलर है। अब हम बताएँगे आपको कि गोल गले में कैसे कॉलर लगता है। बताऊंगी कि इसमें हम देखिए अपना गोल कॉलर कैसे काटें। गोल कॉलर के लिए हमें इसकी चौड़ाई लगभग लगभग छः से सात इंच लेनी पड़ती है और जो लंबाई हम अपने अकॉर्डिंग लेंगे, जो भी हमारे कॉलर की गोल करके लंबाई आती है तो वो लंबाई को हम लेंगे। जैसे इसकी मैंने चौड़ाई ले रखी है अभी, इसमें हमने करीब बारह ले रखी है मैंने। अब देखिए हमने क्या करना होता है कि हम इसको कटिंग कैसे करते हैं। देखिए हम ये जो हमने बीस से फोल्ड किया है इस तरीके से, हम इस तरफ से इसकी इस तरह से हम कटिंग करेंगे और यहाँ से हम इसके मेजर करेंगे। तो इसको काटने के लिए देखिए आइए देखिए अब हम क्या करेंगे, हमने देखिए गोल कॉलर काटने के लिए हम सबसे पहले हम इधर से हम अपना मेजर करेंगे, क्योंकि हम अपने जो हमारे पीछे की जो हम पीछे वाले अपने बैक पार्ट की जो हम लंबाई चौड़ाई रखते हैं उसे हम तीन रखते हैं या सवा तीन रखते हैं, और आप जितनी भी रखते हैं, अगर आप तीन रखते हैं तो यहाँ बस इस बंद वाली एरिया से देखिए ये बंद वाली एरिया है हमारी, ये इस एरिया से हमने क्या करना है कि इसे हम साढ़े तीन, अगर आपने तीन चौड़ाई रखी है तो आप तीन रखेंगे और आपने अगर साढ़े तीन रखी है तो आप साढ़े तीन रखेंगे। मैं आपको तीन रख के दिखाती हूँ क्योंकि मैं अपने नेक को पौने तीन के आसपास बनाती हूँ तो मैं इसको पौने तीन ही रखूँगी। ये देखिए मैंने यहाँ पर पौने तीन पे एक निशान लगा लेना है। उसके बाद हम क्या करेंगे, उसके बाद हमने जो हमने ये लंबाई रखी है इस लंबाई से हम, इस लंबाई से हम इधर को भी हम क्या करेंगे, पौने तीन रख देंगे। अब हम क्या करेंगे, ये हमारा यहाँ पर पौने तीन का निशान है और ये हमारा इधर से पौने तीन का निशान है। अब हमने गोलाई में देखिए ये यहाँ से हमारा इतना हमारा सीधी आएगी ये चौक सीधी, और इधर से हम इसको इस तरीके से घुमा करके अपने इसको इधर हम मिला देंगे। इस तरीके से हमारा गोल कॉलर लगेगा। अब हमने इसे यहाँ लगाने के बाद हम अपने इंच टेप से इसे नाप लेंगे। जो गोल कॉलर की मेजर है आप उसको इधर से और इधर से नाप लीजिए और जो भी आपका आएगा आप उसको इस तरीके से अपने इंच टेप से नाप सकते हैं कि आपकी जो गोलाई है वो कितनी आ रही है। देखिए इस तरीके से मेरी आ रही है सात, मेरा देखिए मेरा सवा यहाँ आ रहा है, मेरा करेक्ट आ रहा है क्योंकि मेरी पंद्रह है, सात दूना चौ साढ़े चौदह है, तो देखिए मेरी साढ़े चौदह पूरी पूरी आ जा रही है। अगर आपकी कम ज़्यादा है तो आप उसे कम ज़्यादा करके भी रख सकते हैं। अब देखिए हमने क्या करना है, अब हम अब हम अपनी जो हमारा निशान है उस निशान को देखिए हम यहाँ से एक एक इंच, एक इंच इसकी जो चौड़ाई होती है वो एक इंच से ज़्यादा नहीं होती है, तो हम इसको पौने पौने इंच पर एक इंच की हम इसकी चौड़ाई रखते हुए इस तरीके से हम इसको मार्क करेंगे। ये हमारा एक, हमने पूरे अपने कॉलर को एक इंच में नाप करके रख लेना है। हमारी जो इसकी पूरी चौड़ाई आएगी वो पूरी एक इंच आएगी। इस तरीके से देखिए हम इसे फिर यहाँ से हम इसे गोलाई दे देंगे।
ये देखिए हमने यहाँ से हमने गोलाई दे दी है और हम इसको यहाँ से भी हम थोड़ा सी अपनी शेप देंगे। ये हमने इधर से थोड़ा सा ऐसे मार्क कर लिया है और यहाँ से हमने हाथ को अपने घुमा देना है। यहाँ पे भी हमारी इस तरीके से गोलाई आ जाएगी। ये देखिए आप सेम इसी तरीके से बनाइए तो आपका कॉलर जुड़ने में कोई दिक्कत नहीं होगी। जो हमारा कॉलर जुड़ेगा वो इस तरफ़ से जुड़ेगा और ये हमारी ऊपर साइड आएगी। देखिए ये मैंने अपना काट लिया है। आप कभी भी हो, जो हमारे गोल कॉलर होते हैं उन्हें हमने कभी भी एक इंच से ज़्यादा आप मत रखना, या एक रखना या पौने एक रखना। अगर आप सवा एक भी रखेंगे तो भी आपका वो कॉलर अच्छा नहीं लगेगा। अगर इन कॉलरों की चौड़ाई हमारी ज़्यादा होती है तो ये अच्छे नहीं लगते हैं। इन कॉलरों को हमेशा एक इंच या पौना इंच में ही काटिएगा आप। और ये देखिए ये हमारा कॉलर कुछ इस तरीके से लग जाएगा। ये इस तरीके से हमारा कॉलर लग करके आपको तैयार हो जाएगा। देखिए ये हमारा गोल कॉलर है ये, और ये हमारा स्टैंड कॉलर है। अब आप देखिए कभी हम इस तरीके की कुर्ती बनाते हैं कई लोग, और कई लोग इस तरीके की, तो मैंने आज अपने दोनों कॉलर आपको काट करके दिखा दिए हैं कि किस तरीके से हम इनकी कटिंग करें। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगे तो आप ज़रूर इसको लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको ये ट्रिक कैसी लगी कॉलर काटने वाली। Thank you.